मेरे पैरे देश्वासियों, कहते हैं, जीवन के संगर्सों से तपे हुई व्यक्ति के सामने कोई भी बाधा टिक नहीं पाती। अपनी रोज मर्रा के जिन्दगी में हम कुछ ऐसे साथ्यों को भी रेखते हैं, जो किसी ना किसी सारिरिक चुनोती से मुकाबला कर रहे हैं। बहुत से ऐसे भी लोग हैं, जो यहां तो सुन नहीं पाते या बोलकर अपनी बात नहीं रख पाते। ऐसे साथ्यों के लिए सबसे बड़ा संबल होती है साइन लेंग्वेज। लेकिन भारत में बरसों से एक बड़ी दिक्कत ये थी कि साइन लेंग्वेज के लिए कोई स्पस्ट हावभाव ताई नहीं थे, स्टेंडर्स नहीं थे। इन मुश्किलों को दूर करने के लिए ही वर्थ 2015 में इन्जियन साइन लेंग्वेज रिसर्च एन ट्रेनिंग सेंटर के स्थापना कुई थी। मुझे खुशी है कि ये सांस्थान अब तक 10,000 वर्ड्स और एक्स्परेशन्स की डिक्ष्नेरी तयार कर चुका है। दो दिन पहले याने 23 सितंबर को साइन लेंग्वेज डे पर कई स्कुली पारक्रमों को भी साइन लेंग्वेज में लॉंच किया गया है। साइन लेंग्वेज के 23 स्टांडर को बनाये रखने के लिए राष्ट्रिय शिक्षान निती में भी काफी बल दिया गया है। Sign Language जो dictionary बनी है उसके वीडियो बना कर भी उनका निरंतर प्रसार किया जा रहा है। YouTube पर कई लोगों ने, कई संस्थानों ने Indian Sign Language में अपने चैनल सुरू कर दिये हैं। यानि 7-8 साल पहले Sign Language को लेकर जो अभियान देश में प्रारंभ हुआ था, अब उसका लाब लाखों मेरे दिव्यान भाई बहनों को होने लगा है। हर्याना के रहने वाली पूजाजी तो Indian Sign Language से बहुत खुश है। पहले वो अपने बेटे से ही संभाद नहीं कर पाती थी। लेकिन 2018 में Sign Language की ट्रेनिंग लेने के बाद मा बेटे दोनों का जीवन आसान हो गया है। पूजाजी के बेटे ने भी Sign Language सीखी और अपने स्कूल में उसने स्टोरी टेलिंग में प्राइज जीतकर भी दिखा दिया। इसी तरह टिंका जी की 6 साल की एक बिट्या है। जो सुन नहीं पाती है। टिंका जी ने अपनी बेटी को Sign Language का कोर्स कराया था। लेकिन उन्हें खुद Sign Language नहीं आती थी। इस वजह से वो अपनी बच्ची से कॉम्निकेट नहीं कर पाती थी। अब टिंका जी ने भी Sign Language की ठेनी ली है। और दोनों मा बेटी अब आपस में खुब बाते किया करती है। इन प्रयासों का बहुत बड़ा राब किरला की मंजुजी को भी हुआ है। मंजुजी जन्म से ही सुन नहीं पाती है। इतना ही नहीं ही। उनकी परेंट की जीवन में भी यही स्थिती रही है। ऐसे भे Sign Language ही पूरे परिवार के लिए समवा का जरिया बनी है। अब तो मंजुजी खुद ही Sign Language की टीशर बनने का भी फैसला ले लिया है। साथियों मैं इसके बारे में मन की बात में इसली भी चर्चा कर रहा हूँ ताकि Indian Sign Language को लेकर awareness बढ़े इससे हम अपने दिव्यां साथियों की अधिक से अधिक मदद कर सकेंगे। भाव और भानों कुछ दिन पहले मुझे ब्रेल में लिखी हेम कोष की एक कौपी भी मिली है। हेम कोष असमिया भाषा की सबसे पुरानी डिक्सनरीज में से एक है। यह 19-20 सताबदी में तयार की गई थी। इसका संपादन प्रख्याद भाषावीद हेम चंद्रब बरवाजी ने किया था। हेम कोष का ब्रेल एडिशन करीब 10,000 पन्नों का है। और यह 15 वल्यूम से भी अधिक में प्रकाशिर होनी जा रहा है। इसमें एक लाग से भी अधिक शब्दों का अनुवाद होना है। मैं इस संवेदन सिल प्रयास की बहुत सराना करता हूँ। इस तरह के हर प्रयास दिव्यां साथियों का कौशल और सामर्त बदाने में बहुत मदद करते हैं। आज भारत पारा स्पोर्ट्स में भी सफलता के प्रचम लहरा रहा है। हम सभी कई टूर्नामेंट्स में इसको साक्षी रहे हैं। आज कई लोग ऐसे हैं जो दिव्यांगों के बीच फिटनेस कल्चर को जमिनी स्थर पर भढ़ावा देने में जुटे हैं। इससे दिव्यांगों के आत्मिस्वास को बहुत बल मिलता है।